नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने office guru चैनल में। दोस्तों आज हम Excel में सीखने वाले हैं pivot table. दोस्तों pivot table के ऊपर तो एक मेरा ऑलरेडी एक वीडियो है दोस्तों, लेकिन इस बार मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर pivot table में हमने जो अपना सोर्स डेटा है, अगर उसमें कुछ रिकॉर्ड्स हमने ऐड किए रो लेवल पे या कॉलम में, तो वो pivot table के अंदर या समरी में आपको शो होंगे क्या, ये आप आज हम चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए सिंपल एक तरीका है। इस, इस बड़े से डेटा की मैं समरी क्रिएट करने वाला हूँ, वो भी है एम्प्लॉय वाइज पूरे साल में कितने टारगेट्स हुए और उनका सेल्स कितना हुआ, इसके ऊपर मुझे एक समरी बनानी है। तो ये पूरे साल का डेटा है दोस्तों, तो मैं इसे सिंपली कंट्रोल ए से सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पे इंसर्ट टैब को मैं क्लिक करने वाला हूँ। ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों ऑप्शन है pivot table, इसे क्लिक कर दीजिए और न्यू शीट पे भी pivot table बन सकता है दोस्तों, लेकिन फिलहाल इस एग्जिस्टिंग शीट में जगह है तो इसलिए मैं यहाँ पे एग्जिस्टिंग को क्लिक करूंगा और लोकेशन दूंगा दोस्तों ये वाला। ठीक है, ताकि मुझे यहाँ पे इजीली कंपेयर करने में, अ, दिक्कत ना आए। देखिए दोस्तों हम क्या करेंगे, सिंपली नेम को ड्रैग करेंगे, इसे यहाँ पे रो में इंसर्ट करेंगे। उसके बाद टारगेट को भी इंसर्ट करेंगे वैल्यूज के अंदर और सेल्स को भी लेंगे वैल्यूज के अंदर, क्योंकि टारगेट और सेल्स के अंदर नंबर्स है। ठीक है दोस्तों, चलिए ये तो काम हो गया, ये तो सिंपल सा pivot table बन गया। इस तरीके से आप मैनेजर वाइज, टारगेट और sales, region wise, product wise easily बना सकते हैं। तो दोस्तों सवाल यहाँ पे ये है कि अगर मान लीजिए यहाँ पे सबसे नीचे और एक अगर एंट्री हो गई तो जैसे कि 1571 यहाँ पे मैंने एंटर कर रहा हूँ तुषार का नाम। ठीक है दोस्तों, तुषार का नाम आ गया और यहाँ पे अगर मैंने एंटर किया 16/02/2020, ठीक है, एक एंट्री कर दी यहाँ पे। चलिए ये फॉर्मेट में यहाँ पे कॉपी पेस्ट स्पेशल कर देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे मान लीजिए तुषार है किसके अंदर, विकास सर के अंदर काम कर रहे और वो वेस्ट रीजन में उसने सेल किया है और कौन सा मोबाइल उन्होंने बेचा है, सोनी कंपनी का, उसको टारगेट था 20 और उसने किया है मान लीजिए 20 किया। ठीक है दोस्तों, चलिए अब यहाँ पे pivot table के अंदर थोड़े से चेंजेस होने बहुत ज़रूरी है। देखिए हम यहाँ पे जाएंगे तो पहले टारगेट था दोस्तों 31400। ठीक है, चलिए मैं यहाँ पे आपके लिए यहाँ पे लिखता हूँ अब 5897। ठीक है, आपको मालूम है pivot table को हम रिफ्रेश करते हैं, राइट क्लिक और रिफ्रेश। लेकिन रिफ्रेश करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एंट्रीज कुछ चेंज नहीं हुई, यहाँ पे डिटेल्स कुछ चेंज नहीं हुई। ठीक है, और एक बार देखिए अब यहाँ पे तुषार की जगह पे मैं लिखूंगा और एक एम्प्लॉय का, नया एम्प्लॉय का नाम लिखूंगा, उसका नाम है फारूक, ठीक है। और चेक करेंगे उसका नाम यहाँ पे हमें डिस्प्ले होगा क्या, राइट क्लिक रिफ्रेश। तो दोस्तों देखिए अभी इस pivot table के अंदर रो में डेटा हमने ऐड किया है एक नए एम्प्लॉय का, लेकिन उसका नाम pivot table में यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन अगर मैंने pivot table के अंदर, देखिए दोस्तों मैं इस एंट्री को निकाल देता हूँ, ठीक है। अगर यही फारूक का नाम अगर यहाँ पे मैंने वसीम की जगह पे लिखता हूँ फारूक, ठीक है दोस्तों, अब ये नाम जो है यहाँ पे डिस्प्ले होगा। देखिए राइट क्लिक रिफ्रेश, तो फारूक का नाम आ गया दोस्तों। फारूक का टारगेट 20 और उसने किया 11। तो जब एंट्री हमने सबसे लास्ट में की थी तो फारूक का नाम यहाँ पे शो नहीं हो रहा था, लेकिन इस डेटा के अंदर यहाँ पे बीच में किया तो यहाँ पे नाम आया। ऐसा क्यों दोस्तों? क्योंकि pivot table अप्लाई करने से पहले हम pivot table के लिए पूरा डेटा सिलेक्ट करते हैं। तो दोस्तों चलिए हम वापस एक बार यहाँ पे pivot table अप्लाई करेंगे। देखिए दोस्तों हम pivot table में क्या करते हैं, पहली बात तो हम ये पूरा डेटा सिलेक्ट करते हैं, करेक्ट है दोस्तों। जहाँ तक आपका डेटा है वहाँ तक हम ये पूरा सिलेक्शन देंगे, वो भी सिंपली हम माउस से सिलेक्ट कर सकते हैं। और एक शॉर्टकट की कंट्रोल ए, आप इसे भी प्रेस करके इजीली पूरा डेटा सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। देखिए मैं माउस से दिखाता हूँ आपको, <coughs> सॉरी, देखिए दोस्तों पूरा डेटा सिलेक्ट हुआ बस। तो pivot table जो है आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। देखिए ये है टैब, इंसर्ट टैब को क्लिक कर दीजिए और pivot table के ऑप्शन को क्लिक कर दीजिए। तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा दोस्तों, यहाँ पे लिखा है pivot table का जो डेटा सोर्स है, जो रेंज है, वो है ए वन से लेके एच one thousand five hundred seventy one, मतलब यहाँ तक। देखिए दोस्तों, तो इतना ही जो सिलेक्टेड एरिया है इसी एरिया के ऊपर ही pivot table का चार्ट या pivot table की समरी बन सकती है दोस्तों। अगर आपने यहाँ पे कुछ एंटर किया तो ये आपके pivot table की समरी में ऐड नहीं होगा। देखिए चलिए हम यहाँ पे कर, क्लिक करेंगे एग्जिस्टिंग को, क्योंकि हमने यहाँ पे क्या दिया है एरिया, देखिए दोस्तों करेक्ट है ना, यहाँ तक ही दिया है। इस यहाँ तक जितना भी डेटा है उसके ऊपर pivot table अप्लाई कर दीजिए, ऐसा कहा है, उतना ही एरिया के आप क्या समरी बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आपको मैं लोकेशन देने वाला हूं दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, कर दीजिए ओके। जितना डेटा आपने सिलेक्ट किया उसी डेटा के ऊपर से ये समरी क्रिएट हो जाएगी। देखिए नेम वाइज मुझे चाहिए सेल्स कितना हुआ है, तो ये है हमारा सेल्स ऑफिसर और उनके पूरे एक साल का सेल यहाँ पे अपडेटेड है। यहाँ पे टोटल कैलकुलेट करके आए तो पूरे साल का आपको यहाँ पे समरी मिल गई। अगर दोस्तों जो हमारा एरिया है दोस्तों, सिलेक्टेड रेंज है, उसके अंदर आप अगर कुछ भी चेंजेस करेंगे तो ये यहाँ पे आप इजीली शो कर सकते हैं, डिस्प्ले कर सकते हैं। देखिए अगर मैंने यहाँ पे 200 लिखा फारूक के सामने और यहाँ पे फारूक के सामने कितना 11, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए 100 कर देंगे और इसे क्या करेंगे, सिंपली रिफ्रेश करना है, pivot table के अंदर जाना है, राइट क्लिक और रिफ्रेश बटन पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे चेंजेस आपको दिखाई देंगे। लेकिन अगर यही डेटा आपने इस रेंज के बाहर अगर लिखा तो ये यहाँ पे शो नहीं होगा, क्योंकि pivot table को आपने pivot table अप्लाई करने से पहले एक रेंज दी है, एक सोर्स डेटा दिया है और उसका आपने लिमिटेशन रखा है यहाँ से लेके यहाँ तक, करेक्ट है। अब अगर आपने गलती से यहाँ पे कोई एंट्री कर दी और यहाँ पे लिखा दानिश का नाम और आपने डेट दी है twenty six zero eight two thousand twenty और यहाँ पे लिखा मैंने एलन ईस्ट रीजन, सोनी का मोबाइल उन्होंने बेचा है, ठीक है, उनको टारगेट है 20, उन्होंने 20 किया। अगर ये एंट्री अगर आपने इस रेंज के बाहर की है तो आपको ये pivot table के अंदर या समरी के अंदर आपको डिस्प्ले नहीं होगा। देखिए यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे हम, रिफ्रेश करेंगे तो दानिश का नाम यहाँ पे डिस्प्ले नहीं होगा। तो इस टाइम को क्या करेंगे दोस्तों, देखिए अगर मान लीजिए डेटा तो आपका बढ़ने वाला ही है नीचे दोस्तों, तो आपको बार बार चेंज डेटा सोर्स करना पड़ेगा। बार बार आपको सिलेक्शन करने से पहले देखिए आप जाएँगे pivot table के टूल्स में, एनालाइज में, यहाँ पे है चेंज डेटा सोर्स, क्लिक कर दीजिए चेंज डेटा सोर्स को और यहाँ पे आप सोर्स बार बार चेंज करेंगे। आप कहेंगे नहीं अभी डेटा बढ़ गया तो आप यहाँ तक सिलेक्शन देंगे और ओके बटन प्रेस करेंगे, ठीक है। ये एक मेथड है, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं और राइट क्लिक करके रिफ्रेश कर दीजिए तो आपको दानिश का नाम यहाँ पे डिस्प्ले होगा, ठीक है दोस्तों। लेकिन अगर आपको ये बार-बार डेटा सिलेक्ट करने से आपको एक मैं और एक छोटी सी मेथड बताता हूँ दोस्तों कि अगर वो मेथड आपने अप्लाई की तो आपको ये चेंज डेटा सोर्स का प्रॉब्लम नहीं आएगा। ऐसा नहीं दोस्तों सिर्फ रो में ही प्रॉब्लम आता है, अगर, अगर आपने यहाँ पे कॉलम भी अगर इंसर्ट किया नया वाला, आपने अगर लिखा इंसेंटिव, ठीक है दोस्तों, और आप चाहते हैं कि इन सेल्स ऑफिसर के सामने उनका इंसेंटिव भी आ जाए, तो मैं इंसेंटिव यहाँ पे फटाफट लिख देता हूँ दोस्तों शॉर्टकट में, रैंड बिटवीन फंक्शन यूज़ करूँगा, 500 से लेके 1000 तक का इंसेंटिव अप्लाई करेंगे। रैंड बिटवीन फंक्शन यूज़ क्यों किया दोस्तों, क्योंकि मुझे क्विकली डेटा चाहिए इसलिए, ठीक है। चलिए राइट क्लिक रिफ्रेश करके चेक करते चलिए। तो अगर आपने यहाँ पे देखा दोस्तों, यहाँ पे कॉलम नेम में इंसेंटिव का नाम नहीं है दोस्तों, क्योंकि आपके डेटा जो मैंने पहले डेटा दिया था सिलेक्टेड डेटा, वो यहाँ तक था दोस्तों, इंसेंटिव उसमें ऐड नहीं था। इंसेंटिव का कॉलम हमें अभी ऐड किया है। तो आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, पहली मेथड pivot table के टूल्स में एनालाइज में जाना पड़ेगा, चेंज डेटा सोर्स को क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए सिलेक्शन यहाँ तक है तो आपको ये पूरा डेटा सिलेक्ट करना पड़ेगा। बस कर दीजिए ओके बटन। फिर उसके बाद आप इजीली यहाँ पे देख सकते हैं इन सिटू का कॉलम आ गया। इसे ड्रैग करके नीचे डालिए और सेल्स को निकाल दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सिटू आ गए। तो दोस्तों जैसे ही कॉलम में नया कॉलम ऐड होगा आपके कॉलम के बाजू में या रो में डेटा और नीचे ऐड होता रहेगा तो आपको ये बार बार करना पड़ेगा। तो इसलिए शॉर्टकट है दोस्तों, आप एक काम कर दीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ। पहले इस टेबल को निकाल देंगे, इस डेटा को सिलेक्ट करेंगे दोस्तों, ठीक है। इस मेन डेटा को एक बार सिलेक्ट करेंगे और हम यहाँ पे इंसर्ट टैब में ही जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों कौन सा ऑप्शन है, टेबल का। इसकी शॉर्टकट की क्या है, कंट्रोल टी। अब कंट्रोल टी से भी ये फंक्शन या ये ऑप्शन यूज कर सकते हैं। देखिए तो कंट्रोल टी करने के बाद भी यही आपको विंडो मिलने वाली है, कर दीजिए ओके। तो यहाँ पे क्या हुआ है दोस्तों, उस डेटा को कन्वर्ट किया है, उसका स्ट्रक्चर चेंज हो गया, वो गया है टेबल के फॉर्मेट में। देखिए ये अलग-अलग टेबल के फॉर्मेट है दोस्तों, आपको जो चाहिए वो रख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। लेकिन इसका यूज़ क्या है, वो यूज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए दोस्तों एक काम करता हूँ, यहाँ पे हम सिंपली रखेंगे ये वाले। इसका यूज़ क्या है, यहाँ पे फिल्टर्स विल्टर्स अप्लाई, उसकी फिल्टर की तो हमको ज़रूरत नहीं, कंट्रोल हम निकाल देंगे। देखिए दोस्तों इसका यूज़ क्या होता है, आपको पूरा डेटा सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट जाएंगे यहाँ पे टेबल के टूल्स में। अगर आप यहाँ पे Excel में इस तरफ है तो आपको टेबल के टूल्स शो नहीं होंगे। अगर आप इस एरिया में कहीं पे भी क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे शो होंगे टेबल के टूल्स, क्योंकि अभी ये डेटा table format में है, ठीक है दोस्तों। डिज़ाइन में जाइए दोस्तों, यहाँ पे देखिए क्या लिखा है दोस्तों, समराइज विथ pivot table. यहाँ पे यहाँ से भी आप pivot table इंसर्ट कर सकते हैं, लेकिन इस बार आप यहाँ पे देखेंगे टेबल की रेंज में लिया है टेबल वन, मतलब पूरा टेबल लिया है, ठीक है दोस्तों। कोई बात नहीं, एग्जिस्टिंग को क्लिक कर दीजिए, लोकेशन दीजिए दोस्तों। चलिए ये वाला लोकेशन देंगे हम, या ये वाला दीजिए, कोई बात नहीं। देखिए ओके, तो सेम pivot table के टूल्स यहाँ पे ओपन हो गए, pivot table का कैश आ गया। अब मैं यहाँ पे नेम को यहाँ पे रो लेवल पे लेने वाला हूँ, उसके बाद दूंगा ये इंसेंटिव, ठीक है दोस्तों। ये तो same to same pivot table के जैसा ही दिखाई दे रहा है, लेकिन इसका यूज़ देखिए क्या होता है दोस्तों। अगर मान लीजिए आपका डेटा यहाँ पे ऐड हो गया और डेटा ऐड हो गया, मान लीजिए कहीं से आपने डंप उठा के यहाँ पे डाल दिया, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे अगर 1572 इस जगह पे अगर नया डेटा अगर आप ऐड करेंगे तो क्या होगा, देखिए मैं यहाँ पे लिखूंगा सनील एक नाम डाल देता हूँ, ठीक है दोस्तों। फोर टू टू थाउजेंड ट्वेंटी की डेट भी आ गई, मैनेजर का नाम आ गया, और यहाँ पे लिखेंगे वीवो ट्वेंटी ट्वेंटी, और यहाँ पे उन्होंने मान लीजिए उनको मिला है फाइव हंड्रेड। देखिए दोस्तों, नया मैंने यहाँ पे एक रिकॉर्ड एंटर किया है और नए वाले एम्प्लॉय का नाम डाला है। और देखेंगे दोस्तों, अब हम यहाँ पे राइट क्लिक और रिफ्रेश करेंगे तो आपको यहाँ पे शो होगा वो नया वाला नाम। जब ये टेबल नहीं था दोस्तों तो आपको यहाँ पे ये नाम डिस्प्ले नहीं हो सकता था। जैसे हमने इस डेटा को टेबल में कन्वर्ट किया दोस्तों, तो आपको चेंज डेटा सोर्स में जाके डेटा वापस एक बार ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ये कितना सिंपल है देखिए दोस्तों। अगर आपने यहाँ पे मान लीजिए आपने लिखा यहाँ पे ए सी एच आई अचीव कितना किया है, देखिए दोस्तों यहाँ पे हम इज इक्वल टू करेंगे दिस डिवाइडेड बाय दिस, स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज होगा। देखिए दोस्तों डेटा के टेबल के फायदे दोस्तों, आप इजीली परसेंट भी कितने फास्ट निकाल सकते हैं। अगर मुझे यहाँ पे परसेंटेज ऐड करने हैं तो दोस्तों हम क्या करेंगे, इसे सिंपली एक बार रिफ्रेश कर दीजिए। ये देखिए अचीव यहाँ पे रखिए, यहाँ पे देखिए आपके आंसर, ये टोटल अचीव आया दोस्तों। अगर ये टेबल में कन्वर्ट नहीं होता तो आपको ये पूरा डेटा वापस एक बार पूरा सिलेक्ट करना पड़ता, फिर उसके बाद ये pivot table आपको शो होता। तो ये था टेबल्स के फायदा, सॉरी फायदे। तो आपके डेटा को आप टेबल में कन्वर्ट कर दीजिए दोस्तों, और जितने चाहिए उतने pivot table बना सकते हैं दोस्तों। और आपको यहाँ पे चेंज डेटा सोर्स करने की ज़रूरत नहीं, बस आप यहाँ पे एंट्री एंट्री करते जाइए, जितना भी डेटा एंटर करते जाइए वो ऑटोमेटिक शो होगा आपके pivot table के अंदर। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको कि ये मेरा सेशन पसंद आया होगा दोस्तों। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद।